आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello guys, इस यहाँ पे हमें एक क्वेश्चन दिया गया है जो कि अभी आज जो JEE MAIN 2020 हुआ था उसमें एक मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है। मतलब ऐसा है कि ये आया था, किसी से पूछा गया है, तो ठीक है। तो क्वेश्चन देखते हैं, मैं इंपॉर्टेंट बात है क्वेश्चन करना। तो क्या बोला गया है क्वेश्चन में, a star of mass small m revolves in a radius capital R in galaxy in which density varies with distance r as rho is equal to k by r। तो उसने बोला है कि जो galaxy में मूव कर रहा है एक स्मॉल मास m, तो ये मान लेते हैं स्मॉल मास m, ठीक है, ये radius R में एक galaxy में मूव कर रहा है, ओके। एंड galaxy की रेडियस दी गई है रो इज इक्वल टू कितना, के बाई आर, ठीक है। तो हमें क्या फाइंड करना है, we have to find where k is constant, find the relation between time period and radius R. तो हमें time period T and radius R में एक रिलेशन फाइंड करना है कि ये दोनों किस रिलेशन से कनेक्टेड हैं, ओके। तो हम क्या करेंगे, पहले तो हम एक डी एम मास ले लेंगे डी आर रेडियस का, ठीक है। ये अपनी galaxy है तो galaxy का मास के कैलकुलेट कर सकते हैं। जब density वेरिएबल कैसे करते हैं कि मान लेते हैं एक स्फेरिकल सरफेस है, ठीक है, ये अपना galaxy है जिसकी रेडियस स्मॉल आर है, तो इसका हमने रेडियस स्मॉल आर पर, इसकी रेडियस स्मॉल आर पर एक डी आर थिकनेस का एक छोटा सा सर्कल चूज करेंगे जिसका मास मान लेते हैं कितना है, डी एम, ठीक है। ये थिकनेस कितनी है, D R, this thickness is D R, and इसका मास कितना हो गया, डी एम। तो अपना डी एम यहाँ से कितना हो जाएगा, डी एम होता क्या है, वॉल्यूम इंटू density, density कितनी है, रो, एंड वॉल्यूम क्या हो जाएगी इस छोटे से स्फेरिकल सेल की कितनी हो जाएगी, सरफेस एरिया होगा इसका 4 pi R square and thickness कितनी है, डी आर, यही होता है। तो ये डी एम हमने फाइंड कर लिया। तो इसका टोटल मास कितना हो जाएगा, इसको हम कहाँ से कहाँ तक इंटीग्रेट कर देंगे, 0 टू कैपिटल आर, सिंस जो galaxy की रेडियस है वो कितनी है, कैपिटल आर है। गाइस तो इतना समझ में आना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो मास मान लेते हैं कैपिटल एम हो जाएगा अपना, capital M is equal to integral from 0 to capital R 4 pi R square into rho कितना है अपना, रो हमें दिया गया है के वाई आर, ओके, के कांस्टेंट है, के वाई आर डी आर, ठीक है। यहाँ आर से आर कैंसिल हो जाएगा, ये कितना बचेगा, 4 पाई के आर, ओके, इंटीग्रेशन होगा तो आर स्क्वायर बाई टू, ये कितना आ जाएगा, 4 pi R square times के डिवाइडेड बाई टू, ये टोटल मास आ गया galaxy का। तो मास कितना हो गया galaxy का, capital M is equal to 2 pi K R square, ठीक है गाइस, इसको नोट कर लीजिए, ये अपना आगे काम आने वाला है। ये हो गया galaxy का मास, ठीक है। अब galaxy का मास, इसके अराउंड एक स्मॉल एम का स्टार मूव कर रहा है, ठीक है, ये स्मॉल एम का स्टार मूव कर रहा है, मैंने पहले ही दिखाई दिया था। और यहाँ पे एक कैपिटल एम मास की galaxy है जिसका मास निकाल चुके हैं।
ठीक है, तो इन दोनों के बीच जो ग्रेविटेशनल फोर्स अट्रैक्शन होगा भाई, तो इसे जो स्मॉल एम है उसको क्या प्रोवाइड करेगा, सेंट्रीपिटल फोर्स, जिससे इसके अराउंड मूव करेगा। तो इस, इन दोनों के बीच जो ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन फोर्स होगा उसको निकालते हैं। तो gravitational attraction force, gravitational force दोनों के बीच क्या हो जाएगा, क्या होता है, G into M one into M two upon R square, same similar to Coulomb's होता है, ये न्यूटन ने दिया था। तो कितना हो जाएगा, capital G times capital M, छोटा मास स्मॉल एम, डिस्टेंस कितनी है, radius of galaxy capital R square. ये हो गया अपना ग्रेविटेशनल फोर्स। ये इसको क्या प्रोवाइड करेगा, ये इसको सेंट्रीपिटल फोर्स प्रोवाइड करेगा, जिससे ये किसमें मूव कर सके, एक सर्कल में मूव कर सके। तो यहाँ से हम क्या बोल सकते हैं कि जो G into capital M into small M upon R square होगा, ये स्मॉल एम को एक सर्कल में मूव करने के लिए रेडी कर रहा है। तो मतलब स्मॉल एम पे जो एक सेंट्रीपिटल फोर्स लगेगा कितना, इसकी वेलोसिटी मान लेते हैं वी है, M V square upon R, ये इसे प्रोवाइड कर रहा है इतना फोर्स। ठीक है, तो यहाँ से कितना हो जाएगा, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, स्मॉल एम से स्मॉल एम, तो यहाँ से कैपिटल वी आ जाएगा अपना कितना, square root of capital G capital M upon capital R. ठीक है, ना कैपिटल एम की वैल्यू पुट कर देते हैं, तो इसमें से स्मॉल we कितना आ जाएगा, small V is equal to capital G times two pi K R square divided by R. ठीक है, आर से आर कैंसिल हो जाएगा, तो ये कितना आ जाएगा, वेलोसिटी इज इक्वल टू, जो वेलोसिटी होगी स्मॉल मास एम की, स्टार एम की कितनी हो जाएगी, G into two pi K R. ठीक है, ये वेलोसिटी हो गई। अब हमें time period एंड radius में रिलेशन फाइंड करना था गाइस, तो हमें क्या पता है कि जो time period होता है वो क्या होता है, distance upon speed for star, star of mass small M. तो time period हो जाएगा अपना डिस्टेंस, मतलब जो स्मॉल मास एम का जो स्टार है वो एक रेवोल्यूशन में कितनी डिस्टेंस कवर करेगा इस सर्कल के सर्कमफेरेंस के इक्वल, जो किसके इक्वल होगी, टू पाई के आर के इक्वल। तो कैपिटल टी हो जाएगा अपना two pi R divided by velocity कितनी है, capital G into two pi K times R. ठीक है, यहाँ से आर कैंसिल हो जाएगा, ये बचेगा टी। देखो गाइस, यहाँ पे एक बात समझ में आ जानी चाहिए थी, हमें रिलेशन फाइंड करना था और जैसे ऑप्शंस दिए गए थे हमें टी एंड आर में एक प्रोपोर्शनलिटी रिलेशन फाइंड करना है। तो बाकी सारा जैसे टू पाई है, कैपिटल जी है, यूनिवर्सिटी ग्रेविटेशनल कांस्टेंट के है, ये सब कांस्टेंट है, केवल आर वेरिएबल है। तो आर के कैसे प्रोपोर्शनल हो गया, ये R to the power half के प्रोपोर्शनल हो गया जो time period है अपना। तो यहाँ से आ जाएगा T into R to the power minus half जो है वो क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। और यही हमें क्वेश्चन में हमसे पूछा गया था कि टी एंड आर के बीच में क्या रिलेशन है। तो कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ऑप्शन देखते हैं अपना कौन सा करेक्ट है। Option B is our correct, T into R to the power minus half is constant. Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।